प्रिये साथियों, मेरा नाम है गंगाराम और आप देख रहे हैं जोतिसोर समधान पांच वस्तवे आपको बिल्कुल भी किसी को कोई मांगने आपके घर पर आए बिल्कुल भी नहीं देने चाहिए ऐसा करने से दोसरों के दुख, दोसरों की दरिदृता, दोसरों के भाग्या की टेंसन आपके उपर आकर पड़ जाती है वह पांच वस्तवे कौन-कौन सी हैं जो आपको अपने घर से किसी को भी नहीं देनी चाहिए मैं आपको बताऊंगा लेकिन इससे पहले मैं बात को आगे बढ़ा हूँ, मैं आपको बता दूए यदि आप जोतिस के द्वारा अपनी समस्त परकार की समश्याओं का समाधान चाहते हैं या आप अच्छी सरेणी के राशी रतन खरीदना चाहते हैं आप हमसे समपरक कर सकते हैं, मेरा फोन नंबर, मेरा वोट्स अप नंबर आप इसक्रीन पर देख रहे हैं तो चलिए दोस्तों विसे में आगे बढ़ते हैं स्वयम के कपडे कपडे आपकी वहवस्तु है जो आपके सरीर के सबसे ज़्यादा निकट रहते हैं और आपकी और आपकी वाइवरेसंस इंसे टच रहती है दोस्तों आपके कपडे नए हो या पुराने हो यदि कोई मांगने आए तो आपको नहीं देने चाहिए किसी भी कंडिशन में ऐसा करने से आपके घर में घोर, दरिदृता और गरी भी आ सकती है आपकी इस्तरी के गहने गहनों से सजी हुई इस्तरी मा लक्समी का ही परतिबिम्ब मानी जाती है तो साथियों आपकी इस्तरी के गहने कोई मांगने के लिए एक दो दिन के लिए चाहे ले जाए चाहे पर्मानेंट आपको बिलकुल भी नहीं देने चाहिए ऐसा करने से भी दोसरों के दुख आपके उपर आकर पढ़ जाएंगे शाम के समय के पस्चात दूद, दही और नमक इन में से भी आपको किसी को कुछ नहीं देना चाहिए ऐसा करने से भी घर में घोर, दरिदरता और गरीबी आती है जाड़ू आपके घर की दरिदरता को, आपके घर की गरीबी को दूर करती है दोस्तों, जाड़ू नई, पुरानी, योज की हुई कैसी भी हो आपको किसी दूसरे व्यक्ति को नहीं देनी चाहिए ऐसा करने से भी दूसरे के दुख आपके उपर आकर पढ़ जाएंगे बिना पूजा किये हुए, बिना साधना किये हुए किसी संत महात्मा या किसी भी व्यक्ति को भिक्षा नहीं देनी चाहिए ऐसा करने से भी गरीबी आती है यदि कोई आदमी, कोई संत, कोई भिक्षा मांगने वाला आपके द्वार पर आता है और आपने अपनी पूजा उपासना नहीं की है तो आप उससे हाथ जोड़ कर कहिए कि महाराज घंटा बर रुकिए उसके बाद ही मैं आपको भिक्षा दे पाऊंगा ठीक है, ऐसा करने से अच्छा रहेगा और यदि आप अपनी साधना किये बिना किसी को भिक्षा दे दोगे अपने घर में से कुछ दे दोगे तो वह भी आपकी गरीबी का करण बन सकता है साथियो महत्वपूर्ण जानकारी है अपने दोस्तों तक से जरूर करें वीडियो को लाइक करें नमस्कार